रविवार का दिन भगवान सूर्य को समर्पित होता है। इस दिन विधि विधान से भगवान सूर्य की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। सूर्य मंत्रों का जाप करने से कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होती है। इस दिन पूजा पाठ करने से कई दुखों से छुटकारा पा सकते हैं। माना जाता है कि भगवान सूर्य की पूजा करने से घर में यश, सुख, समृद्धि और धन आता है। लेकिन क्या आप जानते हैं भगवान सूर्य को अर्घ देते समय कुछ सावधानी अवश्य बरतनी चाहिए। आइए जानते हैं जल चढ़ाने से जुड़ी कुछ विशेष बातों को। लेकिन शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। हिंदू धर्म में भगवान सूर्य को अर्घ देने का विशेष महत्व है। ये परंपरा वर्षों से चली आ रही है। सुबह सुबह स्नान करने के बाद श्रद्धालु सूरज देवता को अर्घ देते हैं और उनकी पूजा अर्चना करते हैं। हमेशा सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से जल चढ़ाया जाता है। कभी भी स्टील, प्लास्टिक और कांच की बोतल में भगवान सूर्य को अर्घ नहीं देना चाहिए। अर्घ देते समय दोनों हाथ से पात्र को पकड़कर सिर के ऊपर से जल देना चाहिए। इससे सूर्य की किरणें सिर पर पड़ती हैं। भगवान सूर्य को अर्घ देते समय पात्र में अक्षत और लाल रंग के पुष्प रखना शुभ माना जाता है। मान्यता है कि जल चढ़ाते समय पैरों पर छींटे पड़ने से आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है। सूर्यदेव को जल देते समय आपका मुख पूर्व दिशा में होना चाहिए। तांबे के लोटे को दोनों हाथों से पकड़ें और फिर भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। ध्यान रहे कि जल अर्पित करते समय सूर्य की किरणें उस धार में दिखनी चाहिए। इससे नवग्रह मजबूत होते हैं। सूर्य भगवान को अर्घ देते समय सूर्य मंत्रों का जाप करना चाहिए। भगवान सूर्य को जल चढ़ाने से सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। कहा जाता है कि भगवान सूर्य को अर्घ देते समय पानी की धार और उस पर पड़ रही किरणों को देखने से मन में सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है। शास्त्रों के अनुसार रोजाना भगवान सूर्य को अर्घ देने से परिवार के सदस्य निरोग रहते हैं। इसके अलावा कुंडली में सूर्य दोष से जुड़ी परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। दोस्तों, यदि आपको हमारा यह वीडियो ज्ञानवर्धक लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं। धन्यवाद।